सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं दिल्ली पुलिस के लिए जीके की जो हम लोगों ने सीरीज़ स्टार्ट की है टेन डे सीरीज़, जिसमें कि हम लोग सिर्फ दस लेक्चर करने वाले हैं और ये दस लेक्चर्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इनमें से आपको एक भी मिस नहीं करना है। अब मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट के मैं पहले वाले लेक्चर में मैं कमेंट्स चेक कर रहा था तो ये डाउट्स है कि सर हमने P Y Q part two series कर रखी है तो क्या फिर भी इसको करना ज़रूरी है। तो अगर आपको लगता है कि इसका करने का आपके पास टाइम नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, जो भी आपने P Y Q part two series करी है उसको ही बार बार रिवाइज़ करिए। और इस पर्टिकुलर जो लेक्चर होता है इसका पीडीएफ तो मैं डाल ही देता हूँ Parmar SSC Telegram पे, जहाँ पे आपकी डेली बेसिस पे जीके और कंप्यूटर की क्विजेस भी हो रही हैं दिल्ली पुलिस एग्जाम के लिए। तो वहाँ से सिर्फ आप पीडीएफ को देख लीजिए और देखिए कि उसमें क्या कोई एक्स्ट्रा चीज़ है, और अगर एक्स्ट्रा चीज़ आपको लगती है जो कि डेफिनेटली होगी कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा, तो उसको बस नोट्स में ऐड कर लीजिए और उसको बस रिवाइज़ कर लीजिए जो एक्स्ट्रा चीज़ आपको लगे उसमें। या फिर आप अगर आपको लगता है ये क्वेश्चन तो मुझे आता नहीं है तो उस क्वेश्चन का ना हो तो एक्सप्लेनेशन आके वीडियो से देख लिया, इतना आप कर सकते हैं। Because यहाँ पर मैं दिल्ली पुलिस स्पेसिफिक थोड़ा सा चल रहा हूँ और जो क्वेश्चन या फिर जो भी मैं फैक्ट यहाँ पर बताने वाला हूँ तो वो इंपॉर्टेंट होगा आपके दिल्ली पुलिस अपकमिंग एग्जाम के लिए। ऑलराइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा रहेगा लेक्चर नंबर टू। अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें सारे लेक्चर्स इसमें पढ़ते रहेंगे। एक लेक्चर हो चुका है और ये लेक्चर टू, इसकी पीडीएफ आपको Parmar SSC Telegram पे मिल जाएगी। And I again repeat, quizzes लगाते रहिए जो आपको मिल रही हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होंगी आपके लिए, चाहे वो जीके की हो जो मॉर्निंग में होती है और इवनिंग के टाइम पे कंप्यूटर की। Parmar SSC Telegram पर लिंक डिस्क्रिप्शन में। स्टार्ट करते हैं पहला question. Doctor Teejan Bai, a Padma Shri, Padma Bhushan, a Padma Vibhushan award is globally recognized for a contribution to which of the following art forms? Jhirilti, Rautnacha, Gendi या फिर पंडावनी। आज ही हम लोगों ने जो स्टैटिक जीके की क्लास थी मॉर्निंग में उसमें किया था, जहाँ पे हमने जो छत्तीसगढ़ राज्य है उसके फोक डांसेस को याद करने की ट्रिक देखी थी कि एक सुवा है, सुवा मतलब एक तोता है, पैरट है, वो क्या कर रहा है, वो कर्म नहीं कर रहा है, वो फिर क्या कर रहा है, वो रात में गेंडियाँ मार रहा है, गेंडियाँ मार रहा है, पागलपंथी कर रहा है और रात में नाच रहा है। किसके साथ नाच रहा है? पांडवों के साथ झूमर के नीचे नाच रहा है। कौन? सुवा। और सुवा कौन होता है? सुवा का मतलब होता है पैरट यानी तोता। तो ये एक तरह का पैरट डांस है, ये हमें पता होना चाहिए। It is a kind of parrot dance. Karma नाच, कर्मा नाच, गेंडी डांस, पंथी डांस, रौत नाचा डांस, पंडावनी, पांडव से पंडावनी डांस और झूमर से झूमर डांस। अभी वही यहाँ पे पंडावनी है और ये झिरेलती भी आपका छत्तीसगढ़ के, सारे छत्तीसगढ़ के हैं। और ये भी मैंने आपको बताया था कि जो पंडावनी है वो पंडावनी, मैं आपको एक नाम याद रखना और वो नाम है डॉक्टर तीजन बाई का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है। और हाँ, एक नाम और, जैसे कि हम लोगों ने राजस्थान के भी देखे थे, तो राजस्थान के भी काफ़ी फोक डांसेस देखे, तो उसमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कलबेलिया।
क्योंकि ये यूनेस्को के द्वारा भी रिकॉग्नाइज्ड है और कलबेलिया को जो है स्नेक ट्राइब परफॉर्म करती है। और इसमें जैसे तीजन बाई है पंडावरी में, वैसे इसमें हमारे गुलाबो सपेरा, ठीक है, गुलाबो सपेरा जी का नाम आप इसमें याद रखें कलबेलिया में, जो कि राजस्थान का है। The structure that produces and hold sperm cells in bryophytes, non vascular plants and ferns is called as. वह संरचना जो ब्रायोफाइट्स, जो गैर संवहनी पौधे और फर्न में शुक्राणु कोशिकाओं का उत्पादन और धारण करती हैं, वो क्या कहलाती हैं? प्रोटोनिमा, मेगास्पोरेंजिया, एथेरिडियम या फिर आर्केगोनियम। तो अगर हम बात करें सबसे पहले तो जितने भी हमारे अर्थ में ऑर्गेनिजम्स रहते हैं उनको वाइटेकर जी ने, एक हमारे साइंटिस्ट थे जिनका नाम था वाइटेकर, उन्होंने ईयर 1969 में क्या किया, पाँच किंगडम्स में सबको बांट दिया। वो पाँच किंगडम्स कौन-कौन से थे? वो पाँच किंगडम कुछ इस तरह से थे: मोनेरा, प्रोतीस्ता, फंजाई यानी कि फंगस यानी कि जिसको कवक बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, प्लांटे और एनिमेलिया। तो ये पाँच किंगडम में सभी को बांट दिया। अब हम यहाँ पे फोकस करेंगे प्लांटे किंगडम में, because वही है टॉपिक ऑफ डिस्कशन यहाँ पे। तो प्लांट किंगडम को इन्होंने पहले कैसे दो कैटेगरी में बांटा। सबसे पहले इन्होंने ये पूछा प्लांट से कि तुम्हारे पास डेफिनेट रूट्स और शूट्स ये सब हैं कि नहीं, स्टेम्स वगैरह। तो एक ने बोला नहीं, तो उनको हमने कैटेगराइज कर दिया, फिर बोल दिया थैलोफाइटा, यानी कि ये वो हमारे प्लांट किंगडम में आते हैं या फिर वो फाइलम है प्लांट किंगडम का जिसमें कोई भी रूट्स और शूट्स नहीं है, यानी कि वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी नहीं है इसमें, ठीक है। यानी कि वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी का मतलब क्या है कि इसमें तना, जड़ ये सब क्लियरली हमें देखने को नहीं मिलती है। इसी थैलोफाइटा कैटेगरी में हमारा आता है, आपने लिटमस पेपर का नाम सुना होगा। लिटमस पेपर जो कि हमारा इंडिकेटर है एसिड और बेस का, वो बनता है लाइकेन नामक एक प्लांट से जो कि थैलोफाइटा फाइलम से बिलोंग करता है, ठीक, because उसमें वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी नहीं होती है। और जिनमें होती है उनको फर्दर हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर देते हैं, एक वो जिनमें वेल डिफाइंड वस्कुलर टिश्यूज नहीं है। वस्कुलर टिश्यूज क्या होते हैं? जाइलम। आप में से I hope सभी को पता होगा कि जो जाइलम होता है और जो फ्लोएम होता है प्लांट में ये कंडक्टिंग टिश्यूज होते हैं, कंडक्ट करते हैं। जाइलम जल का ट्रांसपोर्ट करता है, जाइलम जल का ट्रांसपोर्ट करता है, यानी वाटर और मिनरल का ट्रांसपोर्ट करता है। वहीं फ्लोएम फल का ट्रांसपोर्ट करता है, यानी कि फूड का ट्रांसपोर्ट करता है। तो ये वस्कुलर टिश्यूज जिसमें एब्सेंट होते हैं उनको हम बोलते हैं ब्रायोफाइट्स। क्या बोलते हैं? ब्रायोफाइट्स। और जिनमें होते हैं उनको फर्दर दो कैटेगरी में हम डिवाइड कर देते हैं। ये जो ब्रायोफाइट्स हैं इनको हम एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम के नाम से भी जानते हैं। हिंदी में इनको बोलते हैं पादप जगत का उभयचर, ठीक है, पादप जगत, जगत का उभयचर के नाम से जाने जाते हैं ब्रायोफाइट्स। ब्रायो, ब्रायो, ब्रायोफाइट्स के एग्जाम्पल्स हैं आपके मर्चेंटिया, ठीक है, मर्चेंटिया, मॉजेस, ये इसके एग्जाम्पल है। मॉजेस को हम फ्यूनेरिया के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और जिनमें होते हैं ये वस्कुलर टिश्यूज़ उनको हम फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। एक तो वो जिनमें जो सीड्स नहीं प्रोड्यूस करते हैं, which do not produce the seed, उनको बोलते हैं टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा। इन्हीं टेरिडोफाइटा को हम क्रिप्टोगैम्स के नाम से भी जानते हैं, क्रिप्टोगैम्स के नाम से भी जानते हैं। इसके एग्जाम्पल की अगर बात करें तो मर्सीलिया इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, मर्सीलिया हो गया, और आपका इसी का एग्जाम्पल हो गया हॉर्स टेल, ठीक है, हॉर्स टेल, और आपका फर्न हो गया। ये सब किसके एग्जाम्पल हैं आपके टेरिडोफाइट के, जिसमें कि सीड नहीं होते हैं, इनको हम क्रिप्टोगैम्स भी बोलते हैं। और जिनमें होती हैं सीड्स उनको फर्दर हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर देते हैं। एक को बोलते हैं एंजियोस्पर्म, ठीक है, या फिर एक को बोलते, बिल्कुल एक को बोलते हैं एंजियोस्पर्म और दूसरे को बोलते हैं जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म वो होते हैं जिनमें कि हिडन सीड होती है, सीड तो होती है, जैसे टेरिडोफाइटा में क्या सीड ही नहीं है, एंजियो जिम्नो दोनों में सीड है, बट इसमें हिडन सीड होती है, यानी कि नेकेड सीड होती है। जो लोग, सॉरी नेकेड बोल, बिल्कुल हिडन नहीं होती है, सॉरी हिडन नहीं होती है, नेकेड होती है, ठीक है, इसमें हिडन नहीं होती बल्कि नेकेड होती है। हिडन होती है आपकी एंजियोस्पर्म में। याद कैसे रखेंगे, जो लोग जिम जाते हैं वो नेकेड रहते हैं, यानी कि खुला रखते हैं, मतलब खुला रहते हैं, है ना, वो हिडन नहीं रखते हैं थोड़ा से, ताकि उनकी बॉडी दिखे। तो इसमें नेकेड सीड होती है, यानी कि खुला सीड होती है, इसको हम जिम्नोस्पर्म। और जिम्नोस्पर्म के एग्जाम्पल आपको पता होना चाहिए कौन कौन से प्लांट्स जिम्नोस्पर्म के एग्जाम्पल्स होते हैं। तो जिम जाता है हमारा कौन, देवदास। तो देवदार, देवदार के पेड़ आपको देखने को मिलेंगे अगर आप हिमालयन रीजन में जाएं, जैसे कि हिमाचल प्रदेश वगैरह में, तो देवदार के बहुत सारे आपको पेड़ देखने को मिलेंगे। तो वो जिम्नोस्पर्म कैटेगरी में आते हैं। देवदास जिम गया और वहाँ पे बैठ के पी रहा है, तो देवदार, पाइंस, ये सब जो पेड़ होते हैं ये कॉनिफेरस, उनकी कॉनिफेरस प्लांट या फिर कॉनिफेरस ट्रीज की कैटेगरी में आते हैं, देवदार और पाइंस ये सब, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा, आंसर यहाँ पे जो हमने अभी तक पढ़ा उसका कोई लेना देना नहीं था, मतलब कोई लेना देना तो नहीं बोलेंगे, लेकिन यहाँ पे वो चीज़ डिफरेंट पूछी है। पूछा यहाँ पे कि जो स्पर्म सेल्स को कौन होल्ड करके रखता है, ब्रायोफाइट, जिनको एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम के नाम से जानते हैं। काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन है ये, बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, लेकिन अभी रिसेंट में एग्जाम में आया ही है, ठीक है। आंसर इसका होगा एंथ्रीडियम, ठीक है। मेन मुद्दे की बात ये, अगर रिपीट हो जाए तो फिर गलत नहीं होना चाहिए। एंथ्रीडियम इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड। अगले सवाल पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, who among the following Indian authors has written the autobiography titled my story. निम्नलिखित भारतीय लेखकों में से किस, आ, किसने माई स्टोरी नामक आत्मकथा लिखी है? कमला दास, अरुंधति रॉय, शोभा डे या फिर किरण देसाई। कल भी हमने सवाल किया था जिसमें कि ऑटोबायोग्राफी देखा था, और भी बहुत सारी ऑटोबायोग्राफी फिर मैंने आपको लिखवाई थी वहाँ पे, और एक नॉवेल भी लिखवाई थी, ठीक। वैसे ही आज के ये क्वेश्चन करिए, कुछ वहाँ पे मैं एक्स्ट्रा लिखवाऊंगा। मोस्ट प्रोबेबली इससे अब आगे मैं आपको एक और हो सकता है क्वेश्चन करवा दूं बुक पे, उसके आगे आपको एक, एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा दसों सेटों में, ठीक है। तो ये हो सकता है लास्ट या फिर हो सकता है सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, बिकॉज मैं यहाँ पे अपना एक सारी चीज़ें देख के चल रहा हूँ कि हाँ इस टाइप का क्वेश्चन हो गया, एक बुक से क्वेश्चन हो गया, ये स्पोर्ट्स से हो गया, उससे हो गया, तो वो आप मेरे पे छोड़ दीजिए, बस आप याद करने का काम खुद पे रखिए। आंसर इसका कमला दास होगा, ठीक है, कमला दास। अब बात यहाँ पे कर लेते हैं, कुछ यहाँ पे लिखता हूँ, इनके आंसर्स आप बताइएगा। माई कंट्री माई लाइफ, ठीक है, और जो अरुंधति रॉय जी यहाँ पे लिखी हुई है उनकी भी आपको बुक्स पता होनी चाहिए, तो वो भी अभी कर लेंगे बिकॉज काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है इनकी भी बुक्स। तो my country my life, a grain of sand, ये सब है ऑटोबायोग्राफी, ठीक है, अ ग्रेन ऑफ सैंड, और, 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 और एक हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है अमार जीवन, ठीक है, अमार जीवन, ये जो है ऑटोबायोग्राफी है एक विमेन की, जो कि she was the first Indian women to write an autobiography, पहली भारतीय महिला थी जिन्होंने आत्मकथा लिखी। किसकी है? तो चलिए यहाँ पे पहले आंसर्स देख लेते हैं इतनों के। माई कंट्री माई लाइफ ये है लाल कृष्ण आडवाणी जी की। अ ग्रेन ऑफ सैंड की बात करें ये अर्जुन सिंह की है ऑटोबायोग्राफी, और ये वाली बहुत इंपॉर्टेंट है अमार जीवन, ये है ऑटोबायोग्राफी रसुंदरी देवी। किसकी? रसुंदरी देवी। और इसको याद रखेंगे क्यों? क्योंकि she is the first women Indian women to write an autobiography. फिर यहाँ पे एक और है truth love a little malice, truth love a little malice, ये ध्यान रखिएगा। ये किसने लिखी? खुशवंत सिंह, जिन्होंने कौन सी और एक बुक लिखी थी बताइए कमेंट में जल्दी से। खुशवंत सिंह, ट्रेन हिंट है आपके लिए। और दो नॉवेल याद रखिएगा, दो नॉवेल है the last song of dusk, the last song of dusk, और एक है man's search for meaning, man's search for meaning. ये दोनों नॉवेल ऑटोबायोग्राफी नहीं है। तो ये लिखिए सिद्धार्थ, सिद्धार्थ सांघी या फिर संघी, सिद्धार्थ संघी या फिर सांघवी। वैसे तो पूरा नाम सिद्धार्थ धनवंत संघी है, बस सांघवी है, बट हमें पूरे नाम से क्या लेने देना, बस याद रखो सिद्धार्थ सांघवी, ठीक है। और ये लिखी है विक्टर फ्रैंकल ने, विक्टर फ्रैंकल। और खुशवंत सिंह की है अ ट्रेन टू पाकिस्तान, ठीक है, ट्रेन टू पाकिस्तान। अब देख लेते हैं थोड़ी अरुंधति रॉय जी ने जो बुक्स लिखी है, इनकी भी बुक्स इंपॉर्टेंट हैं because she is the first Indian to get the international Booker Prize. तो इनको बुकर प्राइज़ मिला था गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स के लिए, गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स के लिए। और एक इनकी बुक है ministry of utmost happiness, ministry of utmost happiness, field notes on democracy, field notes on democracy, capitalism और Azadi and an ordinary an ordinary man's guide to empire, an ordinary man's guide to empire, ये किताब याद रखिएगा अरुंधति रॉय जी की। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which is the most widely accepted model to explain the formation and evaluation of the solar system. सौर मंडल के निर्माण और मूल्यांकन को समझाने के लिए सबसे व्यापक रूप से स्वीकृत मॉडल कौन सा है? सोलर हाइपोथेसिस, नेबुलर क्लाउड या फिर गैस हाइपोथेसिस। आंसर होगा option number second, nebular hypothesis. Solar system के एवोल्यूशन के बारे में नेबुलर हाइपोथेसिस ने बता, बताया, ने बताया। अब ये दिया किसने था? तो सबसे पहले इसके बारे में बताया था इमैनुअल कांत जी ने। इमैनुअल कांत जी ने ये बोला कि एक नेबुला है जो रोटेट कर रहा है बहुत भयंकर तरह से। अब ये नेबुला क्या है? क्लाउड ऑफ डस्ट एंड जो डस्ट है, गैसेज हैं, इन सबका एक क्लाउड है जो बहुत भयंकर रोटेट कर रहा है इस, इस तरह से। तो जो लाइटर गैस है वो सबसे सेंटर में आ गई हैं, उससे हमारा सूरज बन गया, सन बन गया है। और हैवियर गैसेज से प्लैनेट्स हमारे बन गए, आठ प्लैनेट। और जो भारी वाले प्लैनेट है वो अंदर की तरफ है और जो थोड़े लाइटर प्लैनेट है वो बाहर की तरफ है। तो जब कोई सोलर सिस्टम का अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो वहाँ पे हम डिफरेंट प्लैनेट्स और उनकी प्रॉपर्टीज़ देख लेंगे। बट अभी के लिए इमैनुअल कांत ने नेबुलर हाइपोथेसिस दिया था, जिसको कि बाद में मॉडिफाई किया था लैपलेस जी ने, ठीक है, लैपलेस जी ने। कब? ये 1755 में दिया था एंड ये 1796 में दिया था। एक यहाँ पे फैक्ट याद रखिएगा, that is अर्थ की एज कितनी है, age of earth, age of earth. यहाँ पे एज ऑफ अर्थ इंपॉर्टेंट इसलिए है because अभी सी जी एल मेंस पे क्वेश्चन बना एंड I think C P O में भी क्वेश्चन बना। तो एज ऑफ अर्थ आपको पता होना चाहिए कितनी है, 4.5 बिलियन ईयर्स, ये है हमारी एज ऑफ अर्थ। हम कार्बन डेटिंग का यूज़ करते हैं, कार्बन के डिफरेंट आइसोटोप का यूज़ करते हैं, समस्थानिक का यूज़ करते हैं एज अर्थ की एज को निकालने के लिए, ठीक। Which German chemist was the first to show a graphical representation of the periodicity of an atomic volume plotted against atomic weight? किस जर्मन रसायनज्ञ ने सबसे पहले परमाणु भार के विरुद्ध आलेखित परमाणु आयतन की आवधिकता का चित्रमय प्रतिनिधित्व दिखाया था? William Ramsay, Lothar Meyer, Glenn T Seaborg या फिर जॉन न्यूलैंड्स। आंसर होगा इसका Lothar Meyer, option number second, ठीक है। इन्होंने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दिया था periodicity of atomic volume plotted against atomic weight, ठीक। कल हम लोगों ने एक क्वेश्चन देखा था रिगार्डिंग द पीरियोडिक टेबल, जहां पे हम लोगों ने ये देखा था पी ब्लॉक एलिमेंट और ये एस ब्लॉक क्या होते हैं, एफ ब्लॉक क्या होते हैं, डी ब्लॉक क्या होते हैं, सब कुछ देखा था हम लोगों ने। आज अब बारी है थोड़ा सा हम इसके एवोल्यूशन के बारे में पढ़ लेते हैं पीरियोडिक टेबल, यानी जो आवर्त सारणी है। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि सबसे पहले डॉबरनायर जी ने, ठीक है, डॉबरनायर जी ने लॉ ऑफ ट्रायड्स दिया था, ठीक है, ट्रायड का सिद्धांत दिया था, लॉ ऑफ ट्रायड्स। कब दिया था? 1829, उस साल दिया था जिस साल सती प्रथा खत्म हुई थी, ऐसे याद कर लो, ठीक है। फिर हमारे लॉ ऑफ ऑक्टेव, ठीक है, यानी न्यूलैंड करके थे, ठीक है, न्यूलैंड करके एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने लॉ ऑफ ऑक्टेव्स दिया था, अष्टांग का सिद्धांत दिया था। कब दिया था? 1865, 1865 में दिया था। और ये लॉ ऑफ ऑक्टेव्स बेस्ड था म्यूजिकल नोट्स पे। किस पे बेस्ड था? म्यूजिकल नोट्स पे बेस्ड था। फिर हमारे आते हैं मेंडलीव जी। मेंडलीव जी ने अपनी पीरियोडिक टेबल रखी जो कि 1869 में, अठारह सौ उनहत्तर, यानी कि जब अभी हमने पढ़ा था कि वो अभी किंगडम वाला पढ़ रहे थे ना, वाइट टेकर जी ने 1969 में दिया था, तो उसे 100 साल पहले ऐसे याद कर लो, ठीक है। मेंडलीव जी ने अपनी पीरियोडिक टेबल रखी थी 1869 में। इन सब की जो पीरियोडिक टेबल थी वो बेस्ड थी एटॉमिक वेट या फिर एटॉमिक मास पे, जो कि गलत चीज़ थी एक, ठीक है। तो एटॉमिक मास पे बेस्ड थी, इसलिए सही से प्रॉपर्टीज वो शो नहीं हो रही थी। फिर हमारे आए कौन? फिर हमारे आए मॉजले, हेनरी मॉजले, जिन्होंने अभी हम जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल आधुनिक आवर्त सारणी पढ़ते हैं वो हेनरी मॉजले जी ने दी। कब? इन द ईयर 1913। ये बात मैंने आपको कल भी बताई थी। और इनकी बेस थी एटॉमिक नंबर पे। और हमें ये पता होना चाहिए कि एटॉमिक नंबर का सिंबल क्या होता है, ये Z होता है और एटॉमिक मास का M होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक। सी बॉर्ज की अगर बात करें तो सी बॉर्ज जी के नाम पे एक एलिमेंट है हमारी पीरियोडिक टेबल में जिसका नाम है सी बॉर्जियम, इसका एटॉमिक नंबर पूछ लेता है। ऐसे ही मेंडलीव जी के नाम पे एक है हमारा मेंडलीवियम, ठीक है, मेंडलीवियम। सी बॉर्जियम का एटॉमिक नंबर है 106 और मेंडलीवियम का है 101। ये आपको पता होना चाहिए। एक क्वेश्चन है आपके लिए, एंड द क्वेश्चन इज कि मेंडलीव जी ने जहां पे इनकी पीरियोडिक टेबल में डिफेक्ट्स थे तो इन्होंने एक का एल्यूमिनियम, एक का बोरॉन, इस तरह से चीज़ों को रख दिया था जो गैप्स थे। तो ये आपको ये बताना है कि जो ए का एल्यूमिनियम था, ए का एल्यूमिनियम जो कि बाद में गैलियम के रूप में निकल के आया, इसका एटॉमिक मास कितना था, ठीक है। जब आगे कोई क्वेश्चन आएगा तो मैं बताऊंगा, लेकिन फिर भी आपका भी थोड़ा पार्टिसिपेशन होना चाहिए कि एक का एल्यूमिनियम जो कि बाद में गैलियम के सामने निकल के आया गैलियम के रूप में, उसके एटॉमिक मास कितना है। Which of the following does not belong to the family of organic compounds? निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक यौगिकों के परिवार से संबंधित नहीं है? ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या होते हैं? ऑर्गेनिक कंपाउंड वो होते हैं जो कार्बन या फिर कार्बन और एक ऐसे एलिमेंट से कोवेलेंटली बॉन्डेड होते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन हो गया या फिर नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, यानी कार्बन तो उसमें मस्ट है, फिर उसमें हाइड्रोजन हो सकता है, नाइट्रोजन हो सकता है, ऑक्सीजन हो सकता है, तो इनको हम क्या बोलते हैं? ऑर्गेनिक कंपाउंड बोलते हैं। यूजुअली हाइड्रोजन होते हैं हम देखते हैं, और ये कोवेलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है। हमारा यहाँ पे अमोनिया सही आंसर होगा, N H two C O N H two, ठीक है, N H two C O N H two इसका फॉर्मूला होता है। इसको सिंथेसाइज किया था सबसे पहले फ्रेडरिक वोलर ने, ठीक है, फ्रेडरिक वोलर ने इसको सबसे पहले सिंथेसाइज किया था। कब? इसको उन्होंने सिंथेसाइज किया था 1828, जिस साल ब्रह्मो समाज बना था। राजा राम मोहन रॉय, याद करिए, कल हम लोगों ने पढ़ा था आर्य समाज। आर्य समाज में मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई थी, एक चीज़ उसमें और ऐड कर लेना मेरे दिमाग में अब आ रहा है, वो है कि आर्य समाज ने ही शुद्धि मूवमेंट, जिसको हम प्योरीफिकेशन मूवमेंट बोलते हैं, शुद्धि मूवमेंट चलाया था। इस चीज़ को उसमें नोट करना। खैर केमिस्ट्री का उससे शुद्धि मूवमेंट से लिंकेज नहीं, बट फिर भी नंबर से मतलब है, है ना। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। और कुछ? हाँ, बहुत कुछ। अभी जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं इनको हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक को बोलते हैं संतृप्त यानी कि सैचुरेटेड, और दूसरे को बोलते हैं असंतृप्त यानी कि अनसैचुरेटेड। सैचुरेटेड होते हैं हमारे एल्केन्स, सैचुरेटेड होते हैं हमारे एल्केन, और अनसैचुरेटेड होते हैं दो कैटेगरी में इनको डिवाइड कर सकते हैं। एक को बोल सकते हैं एल्कीन और दूसरी, दूसरे को बोल सकते हैं एल्काइन। एल्केन वो होते हैं जिनमें सिंगल बॉन्ड होता है, एल्कीन में डबल बॉन्ड और एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होता है। एल्केन में जैसे मीथेन और ये सब, मीथेन, ब्यूटेन, प्रोपेन, ये सब। और इसका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N plus two, ठीक है। एक एल्केन है जो कि हम अपने घरों में सिलेंडर्स में यूज़ करते हैं, एलपीजी सिलेंडर्स में, और वो है प्रोपेन, ठीक है। प्रोपेन प्लस ब्यूटेन, इनका हम यूज़ करते हैं। एल्कीन का जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N, इनका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N minus two, ठीक। जो सैचुरेटेड होते हैं हाइड्रोकार्बन्स, ये क्लियर ब्लू फ्लेम में जलते हैं। जब हम जलाते हैं तो फ्लेम निकलती है ना, जैसे कि हम ये कैंडल का एक डायग्राम बनाते थे बचपन में, तो इस तरह से जो होता है इसको हम फ्लेम बोलते हैं। तो ये हमारे क्लियर ब्लू फ्लेम में जलते हैं, ये चीज़ याद रखिएगा। कौन? सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। और अनसैचुरेटेड जो असंतृप्त होते हैं ये येलो सूटी फ्लेम में बर्न होते हैं, येलो सूटी कलर की फ्लेम में बर्न होते हैं। और कुछ, और कुछ आपको ये पता होना चाहिए कि हमारा एक एल्कीन होता है जिसका नाम है इथाइलिन, इसको हम फलों को पकाने के लिए यूज़ करते हैं, फ्रूट राइपनिंग में हम इसको यूज़ करते हैं। एक हमारा एल्काइन होता है जिसको कि हम बोलते हैं एसिटिलीन, ठीक है, इसको हम बोलते हैं एसिटाइलिन। इसको हम मेटल्स की वेल्डिंग करने के लिए यूज़ करते हैं। अब क्योंकि सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड और कार्बन की यहाँ पे चर्चा चली गई है, तो क्यों ना हम ये जान लें कि कार्बन के एलोट्रोप्स कौन-कौन से होते हैं, यानी कि कार्बन के अपरूप कौन-कौन से होते हैं, एलोट्रोप। तो ध्यान रखना बिकॉज इस पे भी क्वेश्चन अभी रिसेंट में आए हैं। तो हमारा एक होता है डायमंड जिसको हीरा बोलते हैं, एक होता है ग्रेफाइट और एक होता है बकमिंस्टर फुलरीन, ठीक है, बकमिंस्टर फुलरीन जो कि फुटबॉल शेप का होता है। डायमंड हमारा हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस नोन है। ग्रेफाइट एक नॉन मेटल है, अधातु है, बट फिर भी ये एक सुचालक है, गुड कंडक्टर है और स्लिपरी है, फिसलता है। कार, कारण उसका है कार्बन कार्बन के बीच में जो बॉन्डिंग है। कमेंट में जल्दी से बताइए कार्बन कार्बन के बीच में जो लॉन्ग चेन्स बनती है, बॉन्डिंग बनती है, उसको हम किस नाम से जानते हैं? तो डायमंड हार्डेस्ट है और ग्रेफाइट स्लिपरी है। क्यों? क्योंकि इसमें एक कार्बन तीन कार्बन से बॉन्डेड है, डायमंड में एक कार्बन चार कार्बन से बॉन्डेड है। इसका फॉर्मूला होता है बकमिस्टर बकमिस्टर फुलरीन का सी सिक्सटी, because इसमें साठ कार्बन अटैच हैं, फुटबॉल के शेप में अटैच्ड हैं। और कार्बन कार्बन बॉन्डिंग को बोलते हैं हम लोग कैटिनेशन, ठीक है, कार्बन कार्बन बॉन्डिंग को बोलते हैं कैटिनेशन। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। For kharif crops the temperature required for farming is above 25 degree Celsius with high humidity and annual rainfall above dash centimetre. तो खरीफ फसलों के लिए 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर का टेम्परेचर और कितने सेंटीमीटर से ऊपर की रेनफॉल चाहिए? तो 100 सेंटीमीटर से ऊपर की रेनफॉल चाहिए, तभी इनको हम मानसून क्रॉप्स के नाम से जानते हैं, because जब मानसून आता है ना तो ही इनकी बुआई, तभी बुआई करी जाती है। जैसे कि खरीफ फसलों में अगर हम उदाहरण के तौर पे बात करें तो जो हमारा पैडी हो गया, यानी कि धान की जो हम खेती करते हैं, जो मेज़ हो गया हमारा उसकी जो खेती करते हैं, ग्राउंड नट हो गया हमारा यानी कि मूंगफली हो गई, हमारी कपास हो गई that is cotton हो गई, ये सब खरीफ हैं। अब खरीफ की अगर हम सोइंग की बात करें तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ सोइंग पीरियड लिख देता हूँ यहाँ पे मैं, या फिर यहाँ पे लिखता हूँ सोइंग पीरियड यानी कि कब बुआई करी जाती है, और हार्वेस्टिंग यानी कि कब कटाई की जाती है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ राबी, ठीक है, या फिर खरीफ से स्टार्ट कर लेते हैं, खरीफ क्योंकि हम लोगों ने अभी पढ़ा है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ खरीफ, यहाँ पे लिख देता हूँ राबी, ठीक है। अब खरीफ की अगर सोइंग की बात करें तो जैसे मैंने बताया जब मानसून आता है कब आता है, पहली बात तो ये पता होना चाहिए मानसून सबसे पहले ये केरल का जो मालाबार कोस्ट है यहाँ पे हिट करता है फर्स्ट वीक ऑफ जून में। लेकिन ओवरऑल अगर हम इंडिया में बात करें तो हम जुलाई बोल सकते हैं, ठीक है। तो जुलाई के टाइम पे सोइंग होगी और हार्वेस्टिंग कब होगी, हार्वेस्टिंग इसकी हो जाएगी जैसे अभी अक्टूबर के टाइम पे अगर आप खेतों में अगर आप देखेंगे तो धान कटा हुआ आपको मिलेगा, या फिर हो सकता है उठ भी गया हो, लेकिन यही टाइम होता है अक्टूबर, ठीक है, अक्टूबर के टाइम पे। अब यहाँ पे अक्टूबर ख़त्म हो गया, अब बुआई किसकी होगी, राबी की बुआई होगी अब, ठीक है। और कटाई हो जाएगी किस टाइम पे, आ, आ, होली के टाइम पे, अप्रैल मई के टाइम पे, ठीक है। तो अप्रैल के टाइम पे कटाई हो जाएगी, हार्वेस्टिंग हो जाएगी। तो भाई राबी मतलब सर्दियों की जो क्रॉप्स होती हैं इनको हम विंटर क्रॉप्स के नाम से जानते हैं, ठीक है, और इनको हम मानसून। अब देखिए हम विंटर्स के टाइम पे मूंगफली खाते हैं, ठीक है, कॉटन का भी यूज़ करते हैं, कॉटन भी मतलब हमें गर्म रखने में हेल्प करता है, है ना, रजाइयों वगैरह में भरते हैं। तो भाई अगर हम विंटर्स में ही मूंगफली अगर उगाएंगे तो खाएंगे कब, सिंपल सा लॉजिक है। तो उसको ऑब्वियस सी बात है हमें ग्राउंड नट मूंगफली हो गया, कॉटन हो गया, वो हमें खरीफ में उगाना पड़ेगा, सिंपल, ठीक है। मानसून होते हैं तो इसके एग्जाम्पल हो गया। रबी की अगर बात करें तो वीट हो गया, गेहूँ हो गया, बार्ले हो गया, लिनसीड, कोई भी सीड हो, लिनसीड हो, रेप सीड हो, ठीक है, ये सारे आपके आएंगे। सोयाबीन आपका खरीफ में ही आएगा, ठीक है, मेज़ आपका खरीफ में ही आएगा, ये आपको पता होना चाहिए। रबी की फसल के लिए आपको पता होना चाहिए जो हमारी विंटर्स की रेनफॉल होती है, जो सर्दियों की जो बारिश होती है, जो कि किसकी कारण की वजह से होती है, पश्चिमी विक्षोभ, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस की वजह से जो रेनफॉल होती है, जो कि मेडिटेरेनियन से यानी भूमध्य सागर से आती है, वो ये रबी की फसल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अब आपने एक चीज़ देखा कि भाई अप्रैल में हो गई कटाई, अब बुआई होगी खरीफ की जुलाई में, तो भाई मई जून क्या करेंगे किसान, तो मई जून में एक शॉर्ट क्रॉपिंग सीज़न होता है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, उसको बोलते हैं जायद, ठीक है। जायद एक शॉर्ट क्रॉपिंग सीज़न है मई जून के महीने में। यहाँ पे आपका खीरा, ककड़ी, जो आपकी फॉडर क्रॉप्स होती हैं, फॉडर मतलब चारा वाली, वो हो गया, ठीक है, खीरा नहीं that is cucumber, watermelon, ये सब जैद में क्रॉप में उगाई जाती हैं। तो आंसर यहाँ पे फर्स्ट होगा। वन थिंग मोर कि कॉटन में याद रखना, कॉटन के कल्टीवेशन के लिए हमें 210 फ्रॉस्ट फ्री डेज रिक्वायर्ड होते हैं, एंड कॉटन के कल्टीवेशन के लिए सबसे बेस्ट सूटेबल सॉइल कौन सी होती है, मिट्टी, ये आप कमेंट में बताएंगे। बाकी जब हम सॉइल का टॉपिक आएगा तो वहाँ पे डिटेल में देखेंगे। What is काल बैसाखी क्या है? Pre monsoon showers, heat waves and loo, snowfall and hail, या फिर कोल्ड वेव्स एंड रेन्स। तो काल बैसाखी क्या है? तो मानसून अभी मैंने बताया सबसे पहले इंडिया में हिट करता है मालाबार कोस्ट में, ठीक है। मालाबार कोस्ट में चलिए अब देख ही लेते हैं, क्या ही आपसे छुपाना अब। <laughs> तो यहाँ पे सब ये जो हमारा मानसून होता है जो आता है जून के टाइम पे, इसको हम साउथ वेस्ट मानसून बोलते हैं because south west direction से आता है। दो ब्रांचेस होती हैं इसकी, ये है हमारी अरेबियन सी ब्रांच because ये अरब सागर है, अरेबियन सी, और ये है Bay of Bengal, Bay of Bengal branch, Bengal की खाड़ी। सबसे पहले जून के हफ्ते में केरल में हिट करेगी, जब केरल में यहाँ पे हिट कर देगी, क्वेश्चन क्या पूछा, ओके ठीक है, क्वेश्चन पूछा काल बैसाखी के बारे में। तो यहाँ पे मानसून जून के महीने में तो आया, लेकिन आपने एक चीज़ को ऑब्जर्व किया होगा कि मई के महीने में भी कभी-कभी शाम के टाइम एकदम से आंधी तूफान आएगा और ठंडक आ जाती है माहौल में, थोड़ी सी बारिश, मतलब मानसून नहीं आता है लेकिन शाम के टाइम पे ऐसे मतलब एकदम से आंधी चले गई, ये इनको बोलते हैं प्री मानसून शावर, यानी कि मानसून से पहले के जो शावर होते हैं उनको बोलते हैं हम प्री मानसून शावर, और ये वही है। यहाँ पे हमारे प्री मानसून शावर्स आते हैं, उनको हम बोलते हैं नॉर्वेस्टर। यहाँ से मेरा मतलब है हमारे नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया पार्ट में, बांग्लादेश, वेस्ट बंगाल, असम, यहाँ पे इनको हम बोलते हैं नॉर्वेस्टर्स। ये नॉर्वेस्टर्स को दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकता हूँ मैं। एक हो गया काल बैसाखी। काल बैसाखी क्यों? क्योंकि काल लेके आते हैं, काल मतलब बहुत भयंकर, मतलब आंधी तूफान, तो काल ले आते हैं, तो ये इनको काल बैसाखी बोलते हैं पश्चिम बंगाल में। और इनको हम बोलते हैं बरदौली चीरहा असम और बांग्लादेश में, ठीक है। बरदौली चीरहा के नाम से जाने जाते हैं कहाँ पे? ये जाने जाते हैं असम में, ठीक। साउथ इंडिया में जो आते हैं उनको हम दो नामों से जानते हैं। एक तो नाम है ब्लॉसम शावर्स। भाई ब्लॉसम क्यों? बिकॉज ब्लॉसम में हेल्प करते हैं किसके? कॉफ़ी जो होती है उसके, तो ब्लॉसम शावर्स कर्नाटक में।
और मैंगो शावर्स केरला में, ठीक है, यहाँ पे जो आते हैं शावर्स उनको बोलते हैं मैंगो शावर्स, और ये होते हैं आपके केरल में। हो सकता है कि ब्लॉसम शावर पूछ ले और ऑप्शन में कर्नाटक ना हो केरल हो, तो केरल, गोविंद केरल। हो सकता है मैंगो शावर हो, ऑप्शन में केरल ना हो, कर्नाटक हो तो गोविंद कर्नाटक, ठीक है, because कुछ पार्ट में ब्लॉसम शावर्स को वो, अ, बोल दिया था केरल में और मैंगो शावर्स कुछ पार्ट ऑफ कर्नाटका में बोला जाता है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है। मानसून के बारे में इतनी थोड़ी सी आपने अभी डिटेल समझ ली, पूरी डिटेल्स अभी नहीं है, पूरी डिटेल्स जब और कोई क्वेश्चन आएगा तब बताऊँ, चलो बता ही देते हैं, क्या ही आपसे छुपाना, <laughs> आप तो अपने हैं। तो साउथ वेस्ट मानसून, ये दो ब्रांचेस डिवाइड हो गई, एक ब्रांच ये सबसे पहले यहाँ पे हिट करी वेस्टर्न घाट में, पश्चिमी घाट में, और एक, चलो आगे अभी आई थिंक क्वेश्चन आएगा तो वहाँ बताऊंगा, अभी अभी नहीं, ठीक है। What is the full form of P P L O with respect to bacteria? Bacteria के संबंध में पी पी एल ओ का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन आपके सामने, आप करो इस क्वेश्चन को। अभी यहाँ पे मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा, और ये ट्रिक पहले भी मैं बता चुका हूँ, इसी ट्रिक से दो ऐसे सवाल हल हुए हैं सी जी एल मेंस में जो कोई हल ही नहीं कर सकता है नॉलेज के बेसिस पे, नॉर इवन एनी टीचर। मैं बता सकता हूँ वो स्टूडेंट आराम से मात्र पाँच छः सेकंड में करके आए हैं सही करके। ये दो क्वेश्चन आप समझ सकते हैं, दो क्वेश्चन का मतलब क्या होता है, सीधे छः नंबर का एडवांटेज, ठीक है, और वो एकदम सिंपल सी ट्रिक है, ठीक। तो प्लेट, प्ले, अभी वो ट्रिक क्या है, सिमिलर ऑप्शंस की, प्लेटलेट ल्यूरो निमोनिया ल्यूरो, सिमिलर क्या है, प्लेटलेट ल्यूरो निमोनिया ल्यूरो, ल्यूरो ल्यूरो दो ऑप्शन में है, हट तो जाओ जरा, हटा दिए दो ऑप्शन। फिर है निमोनिया प्लेटलेट और लाइक ऑर्गेनिज्म। वैसे तो जो दो सीजीएल मेंस में सवाल आए थे उनमें पूरी तरह से ट्रिक लग रही थी, यहाँ पे दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए हैं, दो ऑप्शन बच गए हैं। अब एटलीस्ट मैं आपसे इतना एक्सपेक्ट करता हूँ कि आपके पास इतना कॉमन सेंस होगा, बैक्टीरिया की बात हो रही है तो प्लेटलेट ना होके निमोनिया होगा, ल्यूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, निमोनिया की तरह जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, निमोनिया वाले जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, ना कि प्लेटलेट लाइक ऑर्गेनिज्म क्या होता है, इररिलेवेंट टाइप है ये। ऑप्शन नंबर सेकेंड, दो ऑप्शन फिर भी आराम से एलिमिनेट हो गए तो थोड़ा सा नॉलेज यूज़ करना तो आंसर आ गया था, ठीक है। अब जब तक चल रही है ट्रिक तब तक यूज़ करो आराम से। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट में ये ट्रिक लग जाएगी, लेकिन मैं ये भी बोल रहा हूँ कि नाइन्टी फाइव परसेंट क्वेश्चन में जितने भी एसएससी को उठा लेना तुम क्वेश्चन लगेगी हंड्रेड परसेंट, मतलब नाइन्टी फाइव परसेंट, ठीक है, क्लियर। और बाकी सीजीएल मेंस में तो लगी गई दो क्वेश्चन में आराम से, और दो ऐसे क्वेश्चन में लगी देखिए जो किसी से हिले तक नहीं होंगे अगर उसको नहीं पता होगी ट्रिक तो। रिवर्स ऑफ डिपोजिशन is, निक्षेप का विपरीत क्या है? फ्यूजन, कंडेंसेशन, सब्लिमेशन और इवेपोरेशन। तो डिपोजिशन क्या होता है? डिपोजिशन होता है कि जब गैस सॉलिड में चेंज हो जाती है, इसको बोलते हैं, ये चेंज ऑफ स्टेट को बोलते हैं डिपोजिशन। तो भाई उल्टा पूछा है, सॉलिड टू गैस को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं सब्लिमेशन, हिंदी में इसको बोलते हैं ऊर्ध्वपातन, ठीक है।
ये बोलते हैं इसको हिंदी में सब्लिमेशन। ठीक है, कंडेंसेशन क्या होता है? कंडेंसेशन होता है गैस टू लिक्विड। इसका उल्टा क्या हो जाएगा जरा बताइए, इसका उल्टा क्या होगा? लिक्विड टू गैस, तो ये हो जाएगा इवेपोरेशन। ठीक है, लिक्विड टू गैस। और इवेपोरेशन कब तेज होता है? जब टेम्परेचर हाई होता है, जब विंड की स्पीड तेज होती है, जब सरफेस एरिया यानी पृष्ठीय क्षेत्रफल ज़्यादा होता है। लेकिन जब ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, आर्द्रता ज़्यादा होती है, तो रेट ऑफ इवेपोरेशन कम होता है। ये आपको पता होना चाहिए। और हमारे तीन स्टेट ऑफ मैटर्स होते हैं, solid, liquid and gas. Solid, liquid and gas. सबसे ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी गैसेस में होती है मॉलिक्यूल्स के बीच में, then liquid and then solid. ठीक, क्लोजली पैक्ड किस में होते हैं? जो हमारे मॉलिक्यूल्स होते हैं वो सॉलिड में होते हैं, then liquid and then gas. Fourth और फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर भी होते हैं। फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर होता है हमारा प्लाज्मा, जो कि एक फॉर्म ऑफ आयनाइज्ड गैस है। जब हम गैस को बहुत ज़्यादा हीट कर देते हैं तो आयनाइज हो जाती है। फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर होता है हमारा बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। क्या होता है? बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। ये होता है जब हम किसी गैस को बहुत कूल डाउन कर देते हैं, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर, जिसको जीरो केल्विन बोलते हैं, फिर minus two seventy three degree Celsius. इसको बोस और आइंस्टाइन जी ने क्योंकि इस कॉन्सेप्ट को दिया था, इसलिए इसको बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट के नाम से जानते हैं और इनके पार्टिकल्स को बोसॉन्स बोलते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following five year plan address the issue of removal of poverty as a chief objective for the first time? निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में पहली बार मुख्य उद्देश्य के रूप में गरीबी हटाने के मुद्दे को संबोधित किया गया? सिक्स्थ, फिफ्थ, फोर्थ या फिर थर्ड? तो फाइव ईयर प्लान्स की हमारी शुरुआत होती है 1951 से, 1951 से, जो ये हमने कॉन्सेप्ट लिया था अर्स्टवाइल यूएसएसआर, जो प्रेजेंट टाइम पे रशिया है। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। तो 1951 से लेके 1956 तक जवाहरलाल नेहरू जिस समय प्राइम मिनिस्टर थे, हमारा चलता है फर्स्ट फाइव ईयर प्लान। इसमें मेन उद्देश्य था हमारा कि हम एग्रीकल्चर पे फोकस करें, बिकॉज हम एग्रीकल्चर बहुत ही, हमारा एग्रीकल्चर ख़राब था उस समय। एग्रीकल्चर पे फोकस किया हमने, काफ़ी सारे डैम्स डेवलप किए, जैसे सबसे बड़ा अगर हम डैम बात करें इंडिया में, जो कि सबसे बड़ा ऊंचा गुरुत्वीय बांध भी है, हाईएस्ट ग्रेविटी डैम भी है, भाखड़ा नंगल डैम, जो कि सतलज रिवर पे कंस्ट्रक्टेड है। कल मैंने सतलज रिवर के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा था कि कौन सी रिवर है जो शिपकी ला पास से एंटर करती है, राकस ताल से निकलती है, तो उसका आंसर सतलज, जिसका पुराना नाम शुतुद्री है। ठीक है, सबने सही आंसर दिया था। तो डैम्स हैं ये, और ये जो मॉडल पे बेस्ड था, और हीराकुड डैम जो कि महानदी रिवर पे, जो कि हमारे इंडिया का लॉन्गेस्ट डैम है, लंबा बांध है उड़ीसा राज्य में है, ये बेस था आपका हैरड डोमर मॉडल पे। किस मॉडल पे बेस्ड था? हैरड डोमर मॉडल पे। सेकेंड फाइव ईयर प्लान इसके तुरंत बाद चालू हुआ उन्नीस सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ इकसठ। अगेन यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर हमारे नेहरू जी थे। यहाँ पे इंडस्ट्रीज पे फोकस किया गया था, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट।
ये फोकस था और ये बेस था महालनोबिस मॉडल पे, महालनोबिस मॉडल। और पीसी महालनोबिस ने ये मॉडल दिया था, जिनके जन्म दिवस 29 जून को हम स्टैटिस्टिक्स स्टैटिस्टिक्स डे यानी सांख्यिकी दिवस के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं। 1961 से लेकर 1966 तक पाँच सालों तक चला हमारा थर्ड फाइव ईयर प्लान, जो कि गडगिल प्लान पे बेस्ड था, ठीक है। कहीं कहीं पे फोर्थ फाइव ईयर प्लान लिखा हुआ है गडगिल, वो भी सही है। ज़्यादातर अगर देखा जाए तो फोर्थ में ही गडगिल वाला लिखा हुआ है, तो मैंने यहाँ पे गडगिल इसलिए लिख दिया ताकि अगर पूछ ले तो इसमें भी अभी आपके जवाहरलाल नेहरू ही थे, ठीक है। इसी के टाइम पे हमारा वो जो ग्रीन रेवोल्यूशन है वो स्टार्ट हुआ था, ठीक है। अब इसके बाद क्योंकि बहुत भयंकर फेलियर था थर्ड फाइव ईयर प्लान, तो हमने लिया यहाँ पे तीन साल का ब्रेक और यहाँ पे अनाउंस किया हमने प्लान हॉलीडेज़। प्लान हॉलीडेज़ बोलते हैं उन्नीस सौ छाछठ से लेके उन्नीस सौ उनहत्तर तक, ये थे प्लान हॉलीडेज़, because यहाँ पे कोई फाइव ईयर प्लान नहीं आया। फिर आता है हमारा fourth five year plan Indira Gandhi के टाइम पे, जो कि डीपी धर मॉडल पे बेस्ड था, डीपी धर मॉडल पे। And fourth sorry fifth five year plan, और ये कब से कब आया? 69 के बाद आया ना, तो 1969 से लेके 74, और ये रहा हमारा 1974 से लेके 1979 तक नहीं, 1978 तक, ठीक है। बिकॉज उसके बाद हमारे फिर से ना, क्योंकि गवर्नमेंट चेंज हो गई थी तो इसके बाद रोलिंग प्लान आ गए थे दो साल के लिए। तो इस टाइम पे हमारी थी इंदिरा गांधी जी, फोर्थ में इंदिरा गांधी, फिफ्थ में इंदिरा गांधी जी थी, क्लियर है। और फिफ्थ फाइव ईयर प्लान में ध्यान रखना कि ट्वेंटी पॉइंट्स प्रोग्राम दिया गया था, ठीक है, ट्वेंटी पॉइंट्स प्रोग्राम दिया गया था पोवर्टी इरेडिकेशन के लिए, गरीबी हटाने के लिए। किसके लिए दिया गया था? पोवर्टी इरेडिकेशन के लिए ये दिया गया था ट्वेंटी पॉइंट्स प्रोग्राम, ठीक है। और यहीं पे गरीबी हटाओ का भी नारा दिया गया था इंदिरा गांधी जी के द्वारा, ठीक। आंसर यहाँ पे क्या होगा? Issue of removal of poverty, option number second, fifth five year plan. तो अभी हमने पाँच तक पढ़े हैं, आगे कोई क्वेश्चन आएगा तो वहाँ से छः सात और वैसे तो पाँच तक ही जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाले वो पाँच तक ही, आगे वाले भी हम आगे देख लेंगे। Shore temple of Mamallapuram was built by, Mamallapuram का तटीय मंदिर किसने बनवाया था? एक्चुअली में शोर टेम्पल तट में है, स्थित है तमिलनाडु में। आंसर पल्लवाज होगा। पल्लव राजा नरसिम्ह वर्मन द्वितीय ने बनवाया था इसको, नरसिम्ह वर्मन द्वितीय ने बनवाया था, ठीक है। महाबलीपुरम में स्थित है, जहाँ पे पिछली बार मोदी जी और शी जिनपिंग की मुलाकात, मतलब पिछली बार तो नहीं, जब इंडिया में आया था शी जिनपिंग, चाइना का प्राइम ये प्रेसिडेंट, तो मुलाकात हुई थी, ठीक है, इसी टेम्पल पे। तो पल्लवाज के नरसिम्ह वर्मन टू ने बनाया था। पल्लवाज नहीं, एक्चुअल में जो द्रविड़ आर्किटेक्चर है, आपको ये पता होना चाहिए जो इंडिया में टेम्पल कंस्ट्रक्टेड है वो दो आर्किटेक्चर में, फिर तीन आर्किटेक्चर में उनको हम क्लासीफाई करते हैं। ऊपर के जो हैं इनको हम नगर शैली बोलते हैं, नीचे वालों को द्रविड़ शैली बोलते हैं, और बीच वाले को बोलते हैं वेसरा स्टाइल या फिर वेसरा शैली, जो कि चालुक्याज ने बनवाए थे। पल्लवाज ने द्रविड़ शैली की एक तरह से हम बोल सकते हैं शुरुआत करी थी। एक याद रखिएगा, कैलाश टेम्पल भी बड़ा इंपॉर्टेंट है।
कैलाश टेम्पल किसने बनवाया था और किन केव्स में आपको देखने को मिलेगा? तो कैलाश टेम्पल आपको एल्लोरा की केव्स या फिर एल्लोरा के गुफाओं में देखने को मिलेगा। और बनवाया किसने ये? कृष्णा वन, कृष्णा वन राजा थे राष्ट्रकूट डायनेस्टी के, ठीक है, राष्ट्रकूट डायनेस्टी के ये रूलर थे। अब यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, ट्राईपार्टाइट स्ट्रगल हुआ था, ट्राईपार्टाइट स्ट्रगल हुआ था पालाज, राष्ट्रकूटा और किसके बीच में? जो तीसरा है मैंने आपसे पूछा, उनका नाम जी से स्टार्ट होता है, बताइए। और यहाँ पे कुछ नहीं, आगे बढ़ते हैं। हाँ, बाकी अगर मैं जैसे बात करूँ चोलास का भी आर्किटेक्चर बड़ा फेमस है। चोलास, चोला डायनेस्टी ने क्या बनवाए थे? बृहदेश्वर मंदिर बनवाया। एक तो बृहदेश्वर बनवाया तंजौर में और एक गंगई कोंडा चोलापुरम में, ठीक है, गंगई कोंडा चोलापुरम जो कि सिटी स्टैब्लिश करी थी राजेंद्र चोला वन, जो इनको की Alexander of South India, sorry Napoleon of South India के नाम से जाना जाता है। तंजौर में जो बनवाया था वो राजा राजा वन ने बनवाया था और इसको हम राज राजेश्वर मंदिर के नाम से भी जानते हैं बिकॉज राजा राजा वन ने बनवाया था। बृहदेश्वर टेम्पल जो तंजौर में है, इसको हम राज राजेश्वर मंदिर के नाम से भी जानते हैं। और गंगई कोंडा चोलापुरम में ये बनवाया था राजेंद्र चोला वन ने, मैंने लिख दिया है। और एक ऐरावतेश्वर में मंदिर है, ऐरावतेश्वर मंदिर, वो राजा राजा द्वितीय ने बनवाया। अगला सवाल है, the deliberations of the representatives at the third round table conference was held during the later months of which year? तीसरे गोलमेज सम्मेलन में प्रतिनिधियों का विचार विमर्श किस वर्ष के बाद के महीनों में आयोजित किया गया था? 1929, 32, 30 या फिर 1931। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की यहाँ पे बात हो रही है। तो सबसे पहले राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पढ़ने से पहले हमारा ये दायित्व तो बनता है कि हम पहले पढ़ें किसके बारे में, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बारे में, सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में। 1930 में जो स्टार्ट होता है, 12 मार्च को स्टार्ट होता है, 24 दिन तक। यहाँ पे 12 मार्च को ही क्यों स्टार्ट होता है? बिकॉज 12 मार्च को डांडी मार्च स्टार्ट करते हैं हमारे गांधी जी, साबरमती से लेके डांडी तक 24 दिन का ये मार्च था। तो जरा बताइए कब खत्म हुआ होगा? 78 लोगों के साथ इन्होंने ये मार्च निकाला था गांधी जी ने, और यहीं से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हुआ था, जहाँ पे इन्होंने सॉल्ट लॉ को वॉयलेट किया था। ठीक, अब 1930 में हुआ तो फिर इरविन जो उस समय वॉइसरॉय हुआ करता था, बोलता आओ यार हम लोग कुछ पैक्ट साइन करते हैं, हमारे लंदन में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हो रही, तुम लोग भाव नहीं दे रहे हो कांग्रेस वालों, तो आओ जरा पैक्ट साइन करते हैं। तो 1931 में गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ, गांधी इरविन पैक्ट, जिसको कि एंडोर्स किया गया, एंडोर्स मतलब इसको सहमति दी गई कांग्रेस के कराची सेशन में, कांग्रेस के कराची सेशन में इसको एंडोर्स किया गया। और कराची सेशन जो हुआ था 1931 में, ये इंपॉर्टेंट इस मायने में है। पहली बात तो सरदार पटेल जी ने इसकी अध्यक्षता करी थी। सबसे पहले स्वराज का मतलब बताया गया था, पूर्ण स्वराज गोल डिक्लेयर किया गया था कांग्रेस का लाहौर सेशन में, लेकिन मतलब कराची सेशन में।
यहाँ पे दो रेजोल्यूशन पास हुए थे, मौलिक अधिकार और नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम को लेकर, फंडामेंटल राइट्स और नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम को लेकर रेजोल्यूशन पास हुए थे। और इसी को माना जाता है कि जो हमारी डीपीएसपी है उसका ओरिजिन यहीं से हुआ था। वैसे तो आयरलैंड से लिए हम लोगों ने, बट इसका ओरिजिन माना जाता है इसी रेजोल्यूशन से, जिसको कराची रेजोल्यूशन के नाम से जानते हैं। एंडोर्स किया गया था। अब इस पैक्ट में यह था कि भाई जो अगली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होने वाली है, दूसरी वाली, पहली वाली तो हो गई 1930 में, तुम लोग आए नहीं, भाव नहीं दिया। अब दूसरी वाली 1931 में होगी, उसमें आ जाना। तीसरी वाली, अच्छा थर्ड पूछा ना, तो थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बत्तीस में हुई, ठीक है। पहली तीस, दूसरी इकतीस और तीसरी बत्तीस, ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे आंसर हो जाएगा। सीडीएम कभी कभी पूछ लेता है कि NWFP North West Front Province से किसने लीड किया, तो ये लीड किया खान अब्दुल गफ्फार खान ने, ठीक है। खान अब्दुल गफ्फार खान ने इसको लीड किया, जिनको कि हम फ्रंटियर गांधी या फिर सीमांत गांधी के नाम से भी जानते हैं, जिन्होंने रेड शर्ट मूवमेंट चलाया था, लाल कुर्ती आंदोलन चलाया था अपनी एक सोसाइटी बना के, जिसका नाम था Khudai Khidmatgar, and he was the Khidmatgar and he was the one of the two non Indians to receive the Bharat Ratna. Bharat Ratna पाने वाले दो में से एक गैर भारतीय हैं और दूसरे कौन है वो आप कमेंट में बताएंगे, ठीक है। तो 1931 से क्लियर हो गया, गांधी इरविन पैक्ट होता है और फिर से गांधी जी वापस आते हैं, बात मानते नहीं राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस वाली, और ये एकमात्र राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी, सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, जिसमें कि गांधी जी ने पार्टिसिपेट किया और कांग्रेस ने हिस्सा लिया, दूसरी वाली एकमात्र थी। अंबेडकर जी ने तीनों में हिस्सा लिया। फिर जब गांधी जी वापस आए तो इनको यरवदा जेल पूना में डाल दिया गया। फिर यरवदा जेल पूना में एक पैक्ट साइन होता है गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच में, उसको हम बोलते हैं पूना पैक्ट। 1932 में होता है गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच में, गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच में ये पैक्ट साइन होता है। In India which of the following regulatory mechanism was not in existence to enforce regulation of the industrial sector. और लाहौर सेशन भी यार इंपॉर्टेंट है, ध्यान से चलो मैं लिखवा देता हूँ क्योंकि मैंने बोल तो दिया था लेकिन मुझे भरोसा नहीं है। लाहौर सेशन नेहरू जी ने प्रेसाइड किया था, जवाहरलाल नेहरू। पूर्ण स्वराज कांग्रेस का गोल डिक्लेयर किया गया था। सबसे पहले रावी नदी के तट पर झंडा फहराया गया था। 26 जनवरी 1930 को पहला इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया गया था। और सीडीएम लॉन्च करने को यहाँ पे एंडोर्स किया गया था कि ठीक है हम सीडीएम लॉन्च करेंगे, सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। भारत में औद्योगिकी क्षेत्र में के विनियम, विनियमन को लागू करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा नियामक तंत्र अस्तित्व में नहीं था? ये क्वेश्चन अभी रिसेंट में एग्जाम में आया और देखिए स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन है। निट्टो जो मैंने लेक्चर्स लिए थे सीजीएल मेंस के लिए, उससे इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब मैं ये नहीं बोला अब निट्टो जाके देखो।
देखिए कैसे है। Industrial licensing under which every entrepreneur had to get permission from government officials to start a firm, close a firm or decide the amount of goods that could be produced. Private sector was allowed in all industries. खुद ही सोचिए, प्राइवेट इंडस्ट्रीज़ को सारी इंडस्ट्रीज़, मतलब सारी इंडस्ट्रीज़ में अलाउ कर दिया जाएगा। अगर एक इंडस्ट्री में भी अलाउ ना किया गया प्राइवेट सेक्टर को तो ये स्टेटमेंट अपने आप गलत हो जाएगा, थोड़ा सा एक्सट्रीम स्टेटमेंट बन जाता है due to this extreme keyword all. ठीक, तो आंसर यहाँ पे सेकंड होगा। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशंस की। इंडस्ट्रियल पॉलिसी हमारी आई थी पहली वाली, फर्स्ट आई थी 1948 में, 1948 में, 1948 में पहली आई थी। दूसरी आई थी 1956 में। हम पहली वाली को ऐसे ही इग्नोर मारेंगे जैसे कि एसएससी कोई भी हम मूवमेंट करते हैं, ट्विटर पे कैंपेन चलाते हैं, जैसे उस, उसको इग्नोर मारती है, वैसे हम फर्स्ट इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन को इग्नोर मारेंगे, because इससे उतने ज़्यादा क्वेश्चन आते नहीं है, बस पता होना चाहिए कि पहली कब आई थी। दूसरी से क्वेश्चन बनते हैं, क्यों? क्योंकि दूसरी वाली इंडस्ट्रियल पॉलिसी ने शेड्यूल्स में बांटा, डिफरेंट शेड्यूल्स में इंडस्ट्रीज़ को बांटा। शेड्यूल ए एक इंडस्ट्री, शेड्यूल बी और शेड्यूल सी। शेड्यूल ए में उन इंडस्ट्रीज़ को रखा जो गवर्नमेंट हैंडल करेगी, यानी स्टेट के कंट्रोल में रहेंगी, यानी पब्लिक सेक्टर के कंट्रोल में रहेंगी, और ये टोटल सेवनटीन, सत्रह इंडस्ट्रीज़ थी। दूसरी वो थी जो गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों होल्ड करेगी, इसमें थी टोटल बारह इंडस्ट्रीज़, और जो बच गई वो रिमेनिंग सी शेड्यूल में इंडस्ट्रीज़ हैं और इनको प्राइवेट सेक्टर मैनेज करेगा। इसमें कैसी इंडस्ट्रीज़, जैसे कि एटॉमिक एनर्जी हो गई, ठीक है, एविएशन हो गया, ये सारी इंडस्ट्रीज़ थी आपकी शेड्यूल ए में। इसीलिए इसको हम इकोनॉमिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी बोलते हैं, यानी कि भारत का इकोनॉमिक कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि भारत का आर्थिक संविधान। और जो लेटेस्ट हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी आई थी वो 1991 में आई थी, उसके बाद नहीं आई अभी तक। अगला सवाल है, which ruler of the Chahamana dynasty made Ajmer his capital. वैसे चहमाना बोलना तो नहीं चाहिए, चौहान है वो, अंग्रेजों चहमाना चहमाना करने लगे तो हम थोड़ी ना चहमाना करें, चौहान है तो चौहान बोलेंगे, ठीक है। ऐसे हम लोग, हमारी आदत होती है ना, जैसे कि कर्म को हम कर्मा बोलते हैं, कर्मा <laughs> भाई कर्म होता है वो, कर्मा नहीं होता है, है ना। जैसे आ, अली राज, ना कि अली राजा, ठीक है, अली राज, ठीक है। तो चहमाना नहीं, चहमान, चौहान, ठीक है। तो चौहान वंश के किस शासक ने अजमेर को अपनी राजधानी बनाया? तो ये बनाया था अजय राज जी ने। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे सही आंसर होगा। पृथ्वीराज थर्ड के बारे में हम लोगों ने कल पढ़ा था कि पृथ्वीराज चौहान जी हैं पृथ्वीराज थर्ड, जिन्होंने कि बैटल ऑफ तराई लड़े थे गौरी के साथ, फर्स्ट 1191 में, सेकंड 1192 में, पहला जीते दूसरा हारे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं sixteenth, priorities of the government in the fiscal area and its related policies and deviations are mentioned in which part of the budget document.
राजकोषीय क्षेत्र में सरकार की प्राथमिकताएं और उससे संबंधित नीतियों तथा विचलनों का उल्लेख बजट दस्तावेज के किस भाग में दिया जाता है? तो ये दिया जाता है फिस्कल पॉलिसी स्ट्रैटेजी स्टेटमेंट में, जहाँ पे ये लिखा होता है कि गवर्नमेंट के क्या अगले साल के टारगेट हैं, क्या कैसे सारी चीज़ें करनी है, कितना घाटा रखना है, कितना लोन लेना है, ये सारी चीज़ें इसमें रहती हैं। और इसी से संबंधित एक F R B M, fiscal responsibility and budget management act है, आपको ये पता होना चाहिए कब आया था, सन 2003 में। इसी तरह आपका एक, मतलब इसकी तरह ही है लेकिन इससे रिलेटेड नहीं है, सारफेसी, जो कि बैंकिंग से रिलेटेड है। ये सारफेसी जो एक्ट है वो बैंकिंग से रिलेटेड है, सन 2002 में आया था, ठीक। और एक चीज़ आपको ये पता होना चाहिए, अब बजट की बात आई है तो कि बजट वर्ड कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में कहीं पे भी मेंशन नहीं है। आर्टिकल 112 अनुच्छेद 112 एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी कि वार्षिक वित्तीय विवरण की बात करता है। इसी तरह हमारा ये एक तरह का मनी बिल होता है, धन विधेयक। अब मनी बिल की बात आई है तो आर्टिकल 110 को हम नहीं भूल सकते हैं। आर्टिकल 110 मनी बिल के प्रोसीजर के बारे में बताता है। डेफिनेशन तो अनुच्छेद 109 में दी हुई है, प्रोसीजर 110 में दिया हुआ है। प्रोसीजर क्या है कि ये सिर्फ लोकसभा में आ सकता है, लोकसभा का स्पीकर सर्टिफाई करता है किसी बिल को मनी बिल के तौर पे, प्रेसिडेंट की प्रायर रिकमेंडेशन से आता है, इसीलिए प्रेसिडेंट इसमें सस्पेंसिव वीटो का यूज़ नहीं कर सकते हैं। और राज्यसभा के पास सिर्फ 14 दिन के मोहलत होती है, इसमें अपनी अमेंडेशन को रिकमेंड कर सकता है, अमेंडमेंट नहीं कर सकता है, संशोधन नहीं कर सकता है मनी बिल पे राज्यसभा, सिर्फ रिकमेंड कर सकता है लोकसभा की, देख लो यार कर लो अगर मन हो तो, ठीक है। अभी आई थिंक स्टेनो के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया कि वो कौन सा वीटो होता है जहां पे राष्ट्रपति प्रेसिडेंट हमारा अनियमित काल के लिए किसी भी बिल को अपनी झोली में डाल लेता है, तो उसको हम बोलते हैं पॉकेट वीटो। मतलब झोली वर्ड नहीं था वहाँ पे, नहीं तो तुरंत सभी लोग आंसर कर देते, इतना आसान नहीं था, मतलब आंसर उसका पॉकेट वीटो होगा अनियमित काल के लिए। Bhutia dance is performed in which of the following states? Bhutia नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य में किया जाता है? भूटिया नागालैंड, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, उड़ीसा। आज ही हम लोगों ने देखा है डांसेस पे लेक्चर, स्टैटिक जीके का टॉपिक नंबर सेकंड, और उसमें हमने देखा था भूटिया आपका किया जाता है सिक्किम में। सिक्किम में और कौन कौन से किया जाता है? चूफाट किया जाता है, ठीक है। और कौन से किया जाता है और कौन सी ट्राइब करती है भी जरा बताइए, ठीक है। चूफाट के अलावा कौन सा हम लोगों ने पढ़ा था? दूसरा हम लोगों ने पढ़ा था जोमल लोक, ठीक है, जोमल लोक। और ये दोनों कौन सी ट्राइब परफॉर्म करती है? लेपचा ट्राइब, लेपचा ट्राइब। और कगेट डांस। और अगर आपको लास्ट में छम दिख जाए किसी भी डांस में छम, तो वो सिक्किम का ही होगा, और कगेट डांस भी सिक्किम का है। और चूफाट जो है माउंट कंचनजंगा को डेडिकेटेड ये आपका डांस है जो कि सिक्किम में होता है। नागालैंड में भी हमने पढ़े थे, नागालैंड में कौन कौन से पढ़े थे? आलू यट्टम, है ना। इस तरह से हम लोगों ने पढ़ा था कि बैम्बू में आलू भर दिया है, तो बैम्बू डांस, आलू यट्टम हो गया हमारा। और जो रेंग रेंग के, तो रेंगमा बटरफ्लाई चल रही थी उसको हमने खिला दिया था, रेंग रेंग के जो बटरफ्लाई चल रही थी उसको खिला दिया था, तो ये हमारे नागालैंड के हो गए। और उड़ीसा के हमने किस तरह से याद किया था कि पुआ खाई दाल खाई, ठीक है, पुआ से गोती पुआ, ठीक है, पुआ खाई दाल खाई ठीक है, भाग डंडा लेके तो डंडा से डंडा नाचा, भाग से भाग नाचा, ठीक है, डंडा से डंडा नाचा, भाग से भाग नाचा, और और क्या हमने याद किया था उड़ीसा में, आ, गोती भाग नाचा, और और हमने एक और याद किया था चैती घोड़ा हम लोगों ने पढ़ा था, है ना, चैती घोड़ा और भाग नाचा हो गया, ठीक है, ठीक है, चैती घोड़ा और पैका, ठीक है, उड़ीसा के हैं। वेस्ट बंगाल में हमें एक डांस बस याद करना है और वह है गंभीर, और ये मास्क डांस है वेस्ट बंगाल का, इसमें मास्क लगा के लोग डांस करते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who among the following founded the Kala Kshetra Foundation in Chennai that is important centre for the study and performance of fine arts. निम्नलिखित में से किसने चेन्नई में कला क्षेत्र फाउंडेशन की स्थापना की जो ललित कलाओं के अध्ययन और प्रदर्शन के लिए एक महत्वपूर्ण केंद्र है? कला क्षेत्र, अलारमेल वैली, यामिनी कृष्णमूर्ति, रुक्मणी देवी अरुंडले या फिर मृणालिनी साराभाई। तो सही आंसर यहाँ पे होगा, तो इसका सही आंसर होगा option number third, Rukmini Devi Arundale. तो कल ही हम लोगों ने क्लासिकल डांस जो लेक्चर किया तो उसमें ये चीज़ देखी थी कि कलाश्रम जो करके स्कूल है वो पंडित बिरजू महाराज जी ने बनवाया था, ठीक है, कलाश्रम ये पंडित बिरजू महाराज। और बिरजू महाराज के रिगार्डिंग फैक्ट याद रखना, she is the youngest dancer to get the Padma Vibhushan, ठीक है, बिरजू महाराज जी, ये भी इनके रिगार्डिंग फैक्ट याद रखिएगा। बाकी ये सभी लोग भरतनाट्यम से बिलोंग करते हैं, इसके रिगार्डिंग हम लोगों ने ट्रिक भी देख ली थी, अब इसको मैं फिर से रिपीट नहीं करने वाला हूँ। नहीं ट्रिक पता है सर्च करिए भरतनाट्यम Parmar SSC, आपको एक शॉर्ट वीडियो मिल जाएगा, उसमें ट्रिक है वो, ठीक है, तो आप उसको वहाँ से याद कर सकते हैं। बाकी ये हम रिवाइज कर रहे हैं कि सारे इसमें एसोसिएटेड हैं। Rukmini Devi Arundale was the first women to get nominated, to be nominated to Rajya Sabha. जो बारह मेंबर्स को, बारह सदस्यों को राष्ट्रपति नामित करते हैं, उनमें से पहली भारत की महिला थी, ये नॉमिनेट हुई थी। यामना, यामिनी कृष्णमूर्ति ये रेजिडेंट डांसर हैं तिरुमली, तिरुमला तिरुपति देवस्थानम जो हमारा टेम्पल है वहाँ की रेजिडेंट डांसर हैं। रेजिडेंट डांसर का मतलब है अस्थाना नर्तकी, ठीक है, अस्थाना नर्तकी हैं वहाँ की ये यामिनी कृष्णमूर्ति, ठीक। आगे बढ़ते हैं। Which of the following, और जिसने भी वो लेक्चर नहीं देखा है क्लासिकल डांस वाला जाके देख लीजिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी कल ही लिया है, I think चालीस पचास हज़ार लोगों ने देख भी लिया, उसका भी एक, एक ही दिन हुआ है। और ये बात इंपॉर्टेंट ये नहीं कि कितने लोगों ने देखा, इंपॉर्टेंट ये है कि आपने देखा कि नहीं देखा है, अगर खासकर आपका दिल्ली पुलिस एग्जाम है तो, क्योंकि इंपॉर्टेंट है वो। Which of the following algae is also called as kelp and found in the deep sea? निम्नलिखित में से किस शैवाल को केल्प भी कहा जाता है और गहरे समुद्र में पाया जाता है? फ्यूकस, नॉस्टॉक, लैमिनेरिया या फिर क्लैमिडोमोनल। तो सही आंसर इसका होगा option number third, Laminaria. Kelp एक तरह का ब्राउन एल्गे है, भूरा शैवाल है, जो कि लैमिनेरिया उसका एक टाइप है। एल्गे क्या होता है? शैवाल। इसके पहले बात तो हमें यह पता होना चाहिए इसके अध्ययन को क्या बोलते हैं, तो इसकी स्टडी को बोलते हैं फाइकोलॉजी। और हमें ये पता होना चाहिए कि ग्रीन एल्गे को हम किस नाम से जानते हैं, ये क्वेश्चन इस पर रिपीटेडली पूछे गए। ग्रीन एल्गे को किस नाम से जानते हैं और रेड एल्गे को किस नाम से जानते हैं, ब्राउन एल्गे को किस नाम से जानते हैं, येलो एल्गे को किस नाम से जानते हैं।
तो ग्रीन की अगर बात करें तो ग्रीन क्या होता है? क्लोरोफिल, है ना? तो क्लोरोफाइके ग्रीन एल्गे हो जाएगा। रेड फाइके, रेड एल्गे की बात करें तो रोडोफाइके, आर से रेड और आर से रोडो, रोडोफाइके इसका आंसर होगा। ब्राउन एल्गे की अगर बात करें तो फाइयोफाइके, ठीक है, फाइयो फाइके। और येलो एल्गे की अगर बात करें तो ये होता है, इसको बोलते हैं जैंथोफाइके। ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको याद करिएगा अच्छे से। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। और एक चीज़ कि एल्गे और फंगस की सिम्बायोटिक रिलेशनशिप से क्या बनता है? एल्गे और फंगस की सिम्बायोटिक रिलेशनशिप से हमारा बनता है लाइकेन, ठीक है, जिसको हमने पढ़ा था कि थैलोफाइटा की कैटेगरी में आता है। और फंगस के अध्ययन को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं माइकोलॉजी। और कल हम लोगों ने पढ़ा था कि इसकी सेल वॉल किसकी बनी होती है, जरा कमेंट में बताइए, फंगस की सेल वॉल किसकी बनी होती है? सी से नाम चालू होता है। और सेल वॉल अगर हम बात करें प्लांट में सेल्यूलोज की बनी होती है, बैक्टीरिया में किसकी बनी होती है? पेप्टिडोग्लाइकन की, जो कि ग्लाइकोकैलिक्स से कवर्ड होती है। First Commonwealth Games were organised in which of the following years, यानी कि प्रथम राष्ट्रमंडल खेल निम्नलिखित में से किस वर्ष आयोजित किए गए थे? 1930, 1920, 1922 या फिर 1926। तो पहले जो राष्ट्रमंडल खेल हैं वो हुए थे सन 1930 में। कहाँ पे हुए थे? हैमिल्टन, खालिस्तान, ठीक है, हैमिल्टन कनाडा में पहले कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे। अगर हम बात करें पहले ओलंपिक्स कब हुए थे, फर्स्ट ओलंपिक्स, फर्स्ट ओलंपिक्स, ये अगर चलो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि फर्स्ट ओलंपिक कब हुए थे, ठीक है, फर्स्ट समर ओलंपिक कब हुए थे, फर्स्ट समर ओलंपिक कब हुए थे, फर्स्ट समर कॉमनवेल्थ गेम्स कब हुए थे, मतलब uh, नहीं, फर्स्ट समर कॉमनवेल्थ गेम्स तो कर लिया, फर्स्ट समर ओलंपिक्स तो ऊपर लिखा हुआ है, फर्स्ट यूथ मैं लिखना चाह रहा था यहाँ पे, ठीक है, फर्स्ट समर यूथ ओलंपिक्स, ठीक है, समर यूथ ओलंपिक, और पहले यूथ कॉमनवेल्थ गेम्स और पहले विंटर ओलंपिक्स ये कब हुए थे, और पहले एशियन गेम्स कब हुए। यहाँ पे सब फर्स्ट की ही बात हो रही है, ठीक है। तो पहले ओलंपिक्स हमने देख लिया क्या? नहीं देखा अभी। ग्रीस एथेंस में, ठीक है, ग्रीस एथेंस में हुए 1896 में, ठीक है, 1896 में पहले समर यूथ ओलंपिक गेम्स हुए, सॉरी समर ओलंपिक गेम्स हुए। पहले विंटर ओलंपिक्स की अगर बात करें तो चैमोनिक्स फ्रांस में हुए 1924 में, ठीक है, चैमोनिक्स फ्रांस में हुए 1924 1924 में। पहले अगर हम यूथ ओलंपिक्स की बात करें तो पहले यूथ ओलंपिक्स हुए थे इन द ईयर 2010, कहाँ पे? सिंगापुर में, ठीक है, सिंगापुर में हुए थे इन द ईयर 2010। पहले अगर यूथ कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें, ये हुए थे आपके एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में, एडिनबर्ग स्कॉटलैंड ईयर 2000 में। और पहले एशियन गेम्स की अगर बात करें उन्नीस सौ इक्यावन में हुए थे, और ये कहाँ पे हुए थे? इंडिया में हुए थे नाइन नाइनटीन और 1981 में जो हुए थे वो भी इंडिया में हुए थे। क्लियर? तो ये फर्स्ट वाले आपको कैटेगरी पता होनी चाहिए कि पहले पहले हुए सब कहाँ पे हुए थे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ध्रुव सेना टू यानी ध्रुव सेना द्वितीय निम्नलिखित में से किस शासक राजवंश से संबंधित है? मौखारी, वकटका, पुष्यभूति या फिर मैत्राका। ध्रुव सेना सेकंड ये रिलेटेड टू किस डायनेस्टी है? तो ये है आपके मैत्राका डायनेस्टी से संबंधित, ऑप्शन नंबर फोर्थ। अगला क्वेश्चन है question number twenty two, Mawsynram the place that receives the highest rainfall in the world is situated in which hills? तो विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मौसिनराम किस पहाड़ी पर स्थित है? मिशमी, पटकाई, खासी या फिर राजमहल हिल्स? तो आंसर होगा option number third Khasi hills. अब क्यों ना हम ये डिस्कस कर लें मेघालय में जो तीन हिल्स हैं गारो खासी जयंती, वहाँ पे कौन से फेस्टिवल और डांस किए जाते हैं जिसको कि हमारे गारो खासी जयंतियाँ परफॉर्म करती है, because आज ही हम लोगों ने पढ़ा है इसको। तो गारो कौन सा परफॉर्म करती है? वंगाला, ठीक है, और इसको फेस्टिवल ऑफ हंड्रेड ड्रम्स के नाम से जाना जाता है बिकॉज इसमें वंगाला जो डांस किया जाता है उसमें हंड्रेड मतलब ड्रम्स का बहुत यूज़ किया जाता है। खांसी की अगर बात करें तो खांसी कब होती है? जब नंगे कर्म करते हैं लोग, यानी ये जो हमारे छोटे बच्चे होते हैं जब नंगे करके ऐसे नहाते हैं, ऐसे करके हमने याद किया था, तो उनको खांसी हो जाती है, तो नोंग क्रेम, ठीक है। और जो हमारी जयंतिया है, जो जयंतिया ट्राइब है वो सेलिब्रेट करती है बहदिन खलाम, बहदिन खलाम और लाहो को, ठीक है, बहदिन खलाम या फिर लाहो। राजमहल हिल्स अगर बात करें तो राजमहल हिल्स का ही एक्सटेंशन है गारो खासी जयंतिया। जैसे हमारा ये भारत है, ये पूरा प्रायद्वीपीय पठार है इन्वर्टेड ट्रायंगुलर शेप में, यहाँ राजमहल की पहाड़ियाँ हैं, यहाँ पे आपको पता है पश्चिम बंगाल, सॉरी यहाँ पे आपका बांग्लादेश है, यहाँ मालदा फॉल्ट है, मालदा गैप, जो इन राजमहल की पहाड़ियों को गारो खासी जयंतिया से अलग करता है। तो गारो खासी जयंतिया और मिकिर रेगमा जो असम में है वो पेनिनसुलर यानी प्रायद्वीपीय पठार का ही हिस्सा है, ठीक है। और इनको हम करबी, जो ये पूरा मेघालय का मेघालय पठार है, इसको हम करबी अंगलोंग पठार या फिर करबी अंगलोंग प्लेट्यू के नाम से भी जानते हैं। अब क्योंकि यहाँ पे बात ये हो रही थी कि मौसिनराम जहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है, और मैंने आपको बोला था कि आगे मैं मानसून के बारे में आपको पढ़ाऊंगा, तो ये हमने पढ़ा था कि ये अरेबियन सी ब्रांच होती है, इसको साउथ वेस्ट मानसून बोलते हैं। दो ब्रांचेस होती हैं, अरेबियन सी ब्रांच जो सबसे पहले वेस्टर्न घाट में हिट करती है, इसी वजह से यहाँ पे सदाबहार वन देखने को मिलते हैं पश्चिमी घाट के पश्चिमी क्षेत्र में। तो ये आपका अरब सागर है, अरेबियन सी, ये बंगाली खाड़ी, बे ऑफ बंगाल। तो यहाँ पे एक दूसरी ब्रांच आती है, ये हिट करती है ये गारो खासी जयंतिया की पहाड़ियों में, इसलिए सबसे ज़्यादा बारिश होती है यहाँ पे। फिर ये दोनों मिलती कहाँ पे ये पूछता है, तो दोनों मिलती हैं पंजाब प्लेन्स में। कहाँ मिलती हैं? पंजाब के प्लेन्स में। और अक्टूबर के टाइम पे इनका रिट्रीट चालू हो जाता है मानसून का, इसको बोलते हैं रिट्रीटिंग मानसून, लौटता हुआ मानसून, क्योंकि यहाँ पे जो विंड का डायरेक्शन है वो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है, इसलिए इसको नॉर्थ ईस्ट मानसून या फिर उत्तर पूर्वी मानसून के नाम से भी जानते हैं। ये बारिश कहाँ पे करता है? कोरोमंडल तट में करता है, जैसे तमिलनाडु, सदर्न आंध्र प्रदेश में यहाँ पे बारिश करता है। ये है मालाबार कोस्ट जहाँ पे मानसून सबसे पहले आके हिट हो रहा था। ये है कोरोमंडल कोस्ट जहाँ पे नॉर्थ ईस्ट मानसून या फिर रिट्रीटिंग मानसून आके हिट कर रहा है। और विंटर्स में रेनफॉल वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज यानी पश्चिमी विक्षोभ की वजह से होती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं twenty third.
In India, which of the following modes of transportation reduces transshipment losses and delays in supply of petroleum and gas? Bharat में परिवहन का निम्नलिखित में से कौन सा साधन ट्रांसशिपमेंट घाटे और पेट्रोलियम और गैस आपूर्ति में देरी को कम करता है? पाइपलाइन, रोडवेज, वाटरवेज या फिर रेलवेज? तो ऑब्वियस सी बात है पाइपलाइन सबसे जल्दी उस चीज़ को कम करेगा। ये नॉर्मल सा क्वेश्चन है, ठीक है, बिकॉज हम पेट्रोलियम गैस को पाइपलाइन के थ्रू ही सप्लाई करेंगे ना, रोडवेज, वाटरवेज और रेलवेज की तरह थोड़ी ना, के थ्रू थोड़ी ना करेंगे। कर सकते हैं, करते भी हैं, लेकिन जो हमारा रिड्यूस रिड्यूस करेगा ट्रांसशिपमेंट लॉस वो पाइपलाइन मेथड होगा, ठीक है। Who among the following was the last Mauryan ruler and was killed by his commander in chief? निम्नलिखित में से कौन सा अंतिम मौर्य शासक था जो जिसकी हत्या उसके सेनापति ने ही की थी? शतधन्वन, बिंदुसार, दशरथ या फिर बृहद्रथ। तो मौर्यन रूलर की अगर बात करें, किसने स्टैब्लिश की थी मौर्यन डायनेस्टी को? चंद्रगुप्त मौर्य ने स्टैब्लिश करी थी इसको। चंद्रगुप्त मौर्य ने कैसे स्टैब्लिश करी थी इसको? कौटिल्य, जिनका नाम विष्णुगुप्त भी है, चाणक्य भी है, जिन्होंने अर्थशास्त्र किताब भी लिखी, उनकी सहायता लेके हराया था इन्होंने धनानंदा को। धनानंदा को इन्होंने डिफीट किया, जो कि नंदवंश का आखिरी शासक हुआ। पहला शासक कौन था? महापद्मानंद था। तो धनानंदा को डिफीट किया और मौर्य वंश की स्थापना करी। हमने कल इनके रिगार्डिंग ये चीज़ देखी थी चंद्रगुप्त मौर्य की, इनके टाइम पे मेगस्थनीज एक ट्रैवलर आया था जो सेकलस, सेल, सेलिकस निकेटर का दरबारी था। सेलिकस निकेटर की जो पुत्री थी उसे चंद्रगुप्त मौर्य ने विवाह किया था। मेगस्थनीज ने किताब लिखी थी इंडिका, और जिसमें कि सात वर्णों में इंडियन सोसाइटी को इसने बोला था कि डिवाइडेड है ये, ठीक। अब ये जो चंद्रगुप्त मौर्य, इनके बेटे हुए बिंदुसार, इनके बेटे हुए अशोक। अशोक ने युद्ध लड़ा था कलिंग का युद्ध दो सौ इकसठ बीसी में, जहां पर इन्होंने पूरी तरह से बौद्ध धर्म को अपना लिया था और युद्ध वगैरह को उनको सबको त्याग दिया था। और लास्ट रूलर हुए इस डायनेस्टी के बृहद्रथ, जिनको कि हराया इनके कमांडर चीफ जिस, जिनका नाम था पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र शुंग ने हराया किसको? बृहद्रथ को, और शुंग वंश की स्थापना करी, ठीक है। और ये चीज़ पता होना चाहिए, चंद्रगुप्त मौर्य जी ने श्रवण बेलगोला, श्रवण बेलगोला जो कि कर्नाटका में पड़ता है, वहां पे अपने प्राण इन्होंने त्यागे थे। अगला क्वेश्चन है, और बिकॉज इन्होंने जैन धर्म को अपना लिया था अपने लास्ट डेज ऑफ लाइफ में। आखिरी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। तो चलिए ये क्वेश्चन आपके लिए रखते हैं, क्वेश्चन ऑफ द डे. इसका आंसर कल आपको मिलेगा। तो which of the following is not an equestrian discipline? निम्नलिखित में से कौन सा घुड़सवारी अनुशासन नहीं है, यानी कि इनमें से कौन सा घुड़सवारी से संबंधित नहीं है? ड्रेसेज, स्प्रिंट, वॉल्टिंग या फिर शो जंपिंग। ये आपके हैं ऑप्शंस, आपको बताना इसमें से क्या सही आंसर होगा, ठीक। और, और एक पता नहीं एकदम से मेरे दिमाग में आ रहा है, क्योंकि मौर्यास की बात आई तो थोड़ा सा चालुक्य के बारे में मैंने आपको बताया था, ठीक है। एक चीज़ याद रखना चालुक्य के रिगार्डिंग, ये तो मैंने आपको बताया कि नहीं बताया है कि चालुक्यास ने एक तो वो बनवाया था आपका टेंपल, दुर्गा टेंपल ऐहोल में, ठीक है, जो दुर्गा मंदिर है, दुर्गा टेंपल कहाँ पे, ऐहोल में इन्होंने बनवाया था। और एक चीज़ याद रखना, काफ़ी ज़्यादा चांसेस इसके आने के, ये कि जो वातापी के चालुक्य थे ये किसके ट्रिब मतलब किसको ट्रिब्यूट पे, पे करते थे, किन प्रिंसेस को, तो ये जो कादम्बाज प्रिंस थे, ध्यान रखना, कादम्ब शासक थे जो, इनको ट्रिब्यूट पे किया करते थे वातापी के जो चालुक्य थे उनको, ठीक। चलिए, तो यहाँ पे हमारा आज का लेक्चर होता है ख़त्म। कैसा था कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप, कैसा आज लगा आपको लेक्चर। और कोशिश मैं ये उम्मीद आपसे ये करता हूँ कि आप खुद से भी साथ साथ क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं, तो अगर आपने अटेम्प्ट किए हैं तो ज़रा बताइए 24 में आपका कितना स्कोर आया, नहीं किए हैं तो आगे से ज़रूर करिएगा अटेम्प्ट। इसकी पीडीएफ आपको Parmar SSC Telegram पे मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। क्विजेस को मिस मत करिएगा, बस रिवीजन करते रहिए और 10 दिन के बाद अपना इफेक्ट देखिएगा। जिस तरह हर एग्जाम जो अभी तक हुआ है सीजीएल टीयर 1 से लेकर सीजीएल टीयर 2 तक, अभी उसमें सब में इफेक्ट देखने को मिला और आपके में भी देखने को मिलेगा, because मैं आपको बहुत ही लिमिटेड और बहुत ही स्पेसिफिक जो आपके एग्जाम में डायरेक्टली आने वाला है वो मैं आपको कॉन्टेंट दे रहा हूँ। तो फिर दिखाइए, बार बार रिविजन करिए और मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you.